तो बरतीगर्मी की बीच मद्धिप्रदेश की कई इलाके पानी की किल्लत से जूज रहे हैं एक तरफ हटा जनपत पंचायत की कई ग्राम पंचायते बून्द बून्द पानी को तरस रही है हालाप ये है कि कई ग्रामिल इलाकों में लोग बैलगारियों के जरिये नजदीकी गाउ से पानी ढोकर लाने को मजबूर है ग्रामिलों का कहना है कि समस्या गंभीर है गाउ के हानपम बंद पड़े हुए है मजबूरन सभी परिवार की सदसे पानी के लिए भटकते रहते हैं और दिन भर पानी ढूनने में ही निकल जाता है तो वहीं दमो शहर की करीब आधा दर्जन इलाकों में लोग सुभा से नगरनिगम के नल के सामने बर्तन लेकर पानी के इंतजार में बैठे रहते हैं और ये हाल सब है जब यहां करोरों की तीन तीन परियोजनाय संचाले थो रही है इस बारे में जब दमो शहर के पानी सप्लाई यंत्रे याने की फिल्टर प्लांट पर जाकर हालात को जाने की कोशिश की गई तो वहां की प्रभारी ने दावा किया कि रोज एक टैंकर से पानी भीजा जाता है लेकिन सवाल ये है कि जब लोगों की संच्या हजारों में हैं तो फिर एक टैंकर से क्या होगा कि एमो बियल सिंग तो एक कदम और आगे रहे उन्होंने ये दावा कर दिया कि परियाप्त पानी पहुंचाया जा रहा है यहां तक की शहर के बाहर भी पारी पहुंचाने की तैयारी है तो बीशण गर्मी के बीच मद्दप्रदीश के गाउं में तस्वीरे कैसी नज़र आ रही है उसकी बानी हम आपको दिखा रहे हैं गाउं हो या शहर पानी के लिए लोग जूज रहे हैं जर्मी में नल सुख गए हैं हानपम सुख गए हता की तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं आप देखिए किस तरह से बैल गाडी से पारे ढोने के लिए लोग मजबूर है किलोमीटर इने जाना पड़ता है हर एक परिवार के हर एक सदक से तो लगा दिया जाता है कि वो जाकर के पानी ढूंडे तब जाकर के उनका निस्तारू पाएगा दूसरी तस्वीर गंदा पानी पीने के लिए लोग मजबूर है दवो आप देखिए किस तरह से ये जो पानी है मटमेला पानी है जिससे कि शायद हम नहाए भी ना लेकिन इस पानी को लोग पीने के लिए मजबूर है दमो की तस्वीर आप देखिए नल यहाँ पर खाली है सुबे से जैसे ही शुरुआत होती है सुभा की लोग अपने घरों से निकल जाते हैं निगम के जो आप देखिए किस तरह से यहाँ पर लाइन से यहाँ पर कनिस्टर लगे हुए हैं और लोगों को एक एक बून के लिए तरखना पड़ रहा है और उसके बाद भी जो निगम के अधिकारी है जो वहाँ की शेत्र अधिकारी है उनका कहना है कि एक टैंकर से पानी यहाँ पर पहुचा दिया जाता है लेकिन सवाल यह है कि जब यहाँ पर हजारों की तादाद में लोग रहते हैं तो एक टैंकर पानी कितना उनके लिए परियाप्त हो पाता हो और इसके साथ ही दूसरे अधिकारी तो कह रहा है कि दूसरे शहर में भी वो पानी पहुचा रहा है लेकिन ये दो तस्वीरे असलियत दिखाती है कि किस तरह से मध्यप्रदेश में भीशन गर्मी के बीच लोग पानी के लिए परिशान हो रहा है जल संकट यहां पर बरा हुआ है चलिए बढ़ते हैं आगे